हलो फ्रेंड्स आज मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया और यह बहुत ही सक्सेस्फुल राख तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करती हूँ कल मैंने ब्रॉकली पास्ता बनाया था अभी मैंने उसकी रेस्पी आपसे शेयर नहीं की वो वीडियो में आज शेयर करूंगी तो वो काफी सारा बच गया था ब्रॉकली पास्ता तो मैं सोचा कि अभी दुबारा इसको कोन खाएगा तो मैंने उस पास्ता में थोड़े से ओट्स मिला दिये और पास्ता को ओट्स के साथ एकदम मैश कर दिया और फिर मैंने इसका ये चीला बनाया है, it's truly yum, मैंने एक बाइट खाई, तो मुझे लगा ये तो बहुत ही टेस्टी बनाया है, तो क्यों ना इसे शियर किया जाए, तो कभी आपका किसी भी तरह का पास्ता बच जाए, तो मैटो पास्ता, ब्रॉकली पास्ता, या वाइट तो आप उसको फैंकिये मत, उसमें ओट्स को अच्छे से मैश कर दीजे, और उसका एक चीला बना लीजे, मैंने इसमें कुछ भी नहीं राला, आप चाहें तो प्याज, हरी मिर्च, धनिया भी आट कर सकते हैं, बट ये ऐसे ही इतना यम्मी बनाया है, तो आप इसको म्योन इसके साथ भी खा सकते हैं, पुदीने की चटनी के साथ, टोमेटो केचप के साथ, और एनी सॉस अफ योर चॉइस, बट इस टूली यम्म, थैंक यू